अलो स्टूडेंट्स, स्वागात है आपका UPITI इंस्ट्रक्टर के इस योटूब प्लेटफॉर्म पे जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि भारती रेल बनारस रेल इंजिन कार खाना जो की बाराणसी में है इसने आईटियाई बैच के लिए और नौन आईटियाई बैच दोनों के लिए अपरेंटिस है तू आविदन पत्र मांगे है जिनकी ऑनलाइन आविदन करने की अंतिम्तिती आप देख पा रहे होंगे 26.2022 को साम को आने 5 बजे तक रखी गई है साथ ही साथ ऑनलाइन भुक्तान करने की अंतिम्तिती 26.2022 लास्ट डेट इसमें रखी गई है जो भी केंडिडेट्स आईटियाई करने के बाद अपरेंटिस सिप करना चाहते हैं वो भारती रेल बनारस रेल एंजिन कार खाना से अपरेंटिस सिप कर सकते हैं अच्छण हे तू आईटियाई 300 एवं नौन आईटियाई में 74 सीट्स हैं जिसके लिए रेलवे बोर्ड ने जो हैं ऑनलाइन फोडल के तहत आविदन पत्तर मांगे हैं यानि कि जो भी केंडिडेट्स भारती रेल बनारस इंजिन खाना से अपरेंटिसिप करना चाहते हैं वो इसकी ओफिसियल वेबसाइट पर जाकर यहां से अपलाई कर सकते हैं देखिए अगर मैं पहले आईटियाई रिक्तियों की अगर मैं विबरेंट की बात करूं तो आप देख पा रहे होंगे कि फिटर में ओबरेंटिसिप की यहां बात करें आइट ए अगर हम बात करें नौण आईटियाई ट्रेट्स के बारे में तो यहां फिटर के लिए ती सीट हैं Carpenter और Painter के लिए कोई भी seat उपलब्द नहीं है Machinist के लिए 15 और Welder के लिए 11 Electrician के लिए 18 seat है Total 74 seat है एविलेवल होंगी In total ITI के seats में से 3% और Non-ITI की seats का 3% यानि की 9 seat ITI की और 2 seat है Non-ITI की जो है वो दिव्यांग कोटे के अंतरगत Save रखी जाएंगी यानि Reserve रखी जाएंगी देखी अब बात करते हैं जो Candidates EWS से ये Form फिल करना चाहते हैं मैं उन्हों बताना चाहूंगा कि जो आपका Income Certificate है वो 17-2021 के बात का होना चाहिए साथ ही साथ आपका EWS Certificate भी इस Date के बात का होना चाहिए तब आप इसमें Eligible होंगे और अपने EWS का 10% का जो है आरक्षन आप राप कर पाएंगे अगर मैं बात करूँ इसकी Section और तकनीकी योगिता की तो जो Non-ITIE से Apprenticesip करना चाहते हैं उनके लिए 12th Pass होना जरूरी है या वो High School Pass भी होना चाहिए साथ ही साथ 50% उसका percentage होना चाहिए और ये जो आपका result है वो अधीस उचना जारी होने की 26-3-2022 से पूर आपका result आ जाना चाहिए अगर मैं बात करूँ ITI के students के लिए जो Apprenticesip करना चाहते हैं वो High School या High School के साथ Enter या Enter की बात आपका जो ITI है उसमें 50% आपका संबंदे ट्रेड में उत्रीन होना चाहिए और आपका ITI का result जो है वो भी 26-3-2022 से पूर्व अवश्या जाना चाहिए यहाँ आप देख पारे होंगे उम्र सीमा में छूट अनुसूचित जाती और जन जाती के लिए 5 वर्स OVC के लिए 3 वर्स दिव्यांग जिसमें की अन्रिजब कैटेगरी में 10 वर्स SCST में 15 वर्स और OVC में 13 वर्स एक सर्विसमें प्रती रख्षा बलों में प्रदान की गई सेवा काल योग 3 वर्स हो जाए लगेगा फाइनली अगर आब बात करें चैन के अधार के बारे में तो देखिए उपरोक्त विदियों में नामिक बनने हे तू अभ्यारतियों के मेट्रिकुलेशन पर इच्छा प्रापतंकों के प्रसत के अधार पर मेरिट के अभ्यारती उम्मिदवारी पर बचार किये जाएगा नौन आइटेई चायन में यद्दपी आइटेई उत्त्रीन अभ्यारतियों को लिया जाएगा परन्तु उन्हें आइटेई के प्रापतंक का कोई वेटेज नहीं दिया जाएगा केवल उनके पास अधी सूचना ट्रेट का प्रापत्र या अंग प्रापत्र होना आवश्चक है यानि सिंबल सब्दों मेंगर मैं बात करूँ तो जो भी आपकी मेरिट बनेगी वो आपकी हाई स्कूल के नंबर के अधार पर ही बनाई जाएगी इसमें आइटेई में जो आपका अगर बात करें आविदन सुल्क की तो सौर पर इसका सुल्क है जिसमें आप किसी भी मोड में डेविट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, इंटरनेट बैंकेंग के मात्यम से आप इसको पे कर सकते हैं फॉर्म को फिल करने के बाद अंतिमतिती मैं आपको बता चुका हूँ अल्रेडी ये कुछ एडिसनल इंफॉर्मिशन है कि आपका जो फोटो है वो रंगीन होना चाहिए, बैग्ग्राउंड सफेद होना चाहिए चार बाई पांस सैंटी मिटर की आपकी फोटो होना चाहिए ट्रेनिंग की दौरान आप कोई भी उपद्रव ना करें ट्रेनिंग को अच्छे से कंप्लीट करें और सेम नोटेस आपका ये जो है इंग्लिस में प्रोवाइट किया गया है तो ये थी आज की ख़वर तो जो भी उम्मीद एक्चक उम्मीदवार भारती रेल एंजिन कारखाना बनारस से अप्रेंटिसिप करना चाहते हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं देगे सबसे एक most important चीज में आपको बताना चाहता हूँ कि जो भी अब भारती इसमें अप्रेंटिसिप करना चाहते हैं वो प्रसिच्छन से पूर्व RDAT यानि की Regional Directorates of Apprentice Training के वेबसाइट पर पंजी करन करा कर ही पंजी करन संख्या प्राप्त कर लें और इसके बाद ही जो है अप्रेंटिसिप के लिए अप्लाई करें अगर मैं बात करूँ कि ये फॉर्म किस जगह से अप्लाई होगा तो आप स्क्रीन पर वेबसाइट देख पा रहे होंगे www.blw.indianrailways.gov.in आप इस वेबसाइट पर जाकर वहां से अप्रेंटिसिप का फॉर्म फिल कर सकते हैं बने रही है वीडियो में और चैनल को लाइक से और सस्क्राइब जरू करिए ताकि आने वाले अप्डेट्स आप तक पहुंचा सकें थैंक्यू सो मच